प्रश्न आठ, एक आयताकार मैदान की माप 550 मीटर गुना 360 मीटर है। मैदान के चारों ओर बाहर से 5 मीटर चौड़ा एक रास्ता है। रास्ते को पूरी तरह से ढकने के लिए 2 मीटर गुना 2 मीटर माप की कितनी टाइल्सों की आवश्यकता होगी? यदि 2500 रुपया प्रति 100 टाइल्सों की दर से कुल टाइल्सों का मूल्य भी ज्ञात करें। अब देखिए कह रहा है कि एक आयताकार मैदान की माप, पहले हम एक आयताकार मैदान बना लेते हैं। तो मान लेते हैं कि ए बी सी डी एक आयताकार मैदान है जिसका माप है 550 मीटर, 550 मीटर लंबा है और 360 मीटर चौड़ा है। ठीक है, आयताकार मैदान। तो मान लेते हैं कि ए बी सी डी क्या है, एक आयताकार मैदान है जिसका की लंबाई है 550 मीटर, चौड़ाई है 360 मीटर, दिया हुआ है इतना। अब कह रहा है मैदान के चारों ओर बाहर से 5 मीटर चौड़ा एक रास्ता है। देखिए मैदान के चारों ओर बाहर से, मैदान के चारों ओर बाहर से, अब इसका हम नाम देते हैं पी क्यू आर एस। तो मैदान के चारों ओर बाहर से कितना मीटर चौड़ा है, 5 मीटर। देखिए इसकी चौड़ाई है 5 मीटर, ठीक है, चारों तरफ 5 मीटर। तो मैदान के चारों तरफ, चारों ओर बाहर से 5 मीटर चौड़ा एक रास्ता है। रास्ते को पूरी तरह से ढकने के लिए 2 मीटर गुना 2 मीटर माप की कितनी टाइल्सों की आवश्यकता होगी? तो पहले हम रास्ता का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। ठीक है, ये जो रास्ता है, देखिए ये जो रास्ता है इसका क्षेत्रफल हम ज्ञात करेंगे, ये रास्ता का। तो सबसे पहले आयताकार मैदान का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, फिर पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, ये जो बड़ा वाला आयत है उसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, और फिर ये छोटा वाला क्षेत्रफल, छोटा वाला आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, फिर बड़ा वाला आयत से छोटा वाला का क्षेत्रफल घटा देंगे तो रास्ता का क्षेत्रफल ज्ञात हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे आयत ए बी सी डी की लंबाई, तो लंबाई को एल से लिखते हैं। तो आयत ए बी सी डी की लंबाई कितना है, 550 मीटर।
आयत ए बी सी डी की लंबाई है 550 मीटर कॉमा चौड़ाई चौड़ाई है 360 मीटर। देखिए लंबाई कितना है 550 मीटर, चौड़ाई है 360 मीटर। तो पहले हम आयत ए बी सी डी का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो आयत का क्षेत्रफल, तो आयताकार मैदान है, ठीक है। ए बी सी डी क्या है, आयताकार मैदान है जिसका माप दिया हुआ है 550 मीटर और 360 मीटर। तो आयताकार मैदान है यानी आयत के जैसा है। तो आयत का क्षेत्रफल का सूत्र होता है एल इंटू बी। एल कितना है, एल है 550 और बी है 360, यानी लंबाई है 550 मीटर, चौड़ाई है 360 मीटर। तो क्षेत्रफल हो जाएगा एल इंटू बी यानी लंबाई गुना चौड़ाई। तो 550 गुना 360, तो 550 गुना 360 हो जाएगा एक लाख अंठानवे हजार वर्ग मीटर। तो आयत ए बी सी डी का क्षेत्रफल कितना हो गया, एक लाख अंठानवे हजार वर्ग मीटर, ठीक है। यानी आयताकार मैदान का क्षेत्रफल, देखिए आयताकार मैदान कौन है, ए बी सी डी है, तो इसका क्षेत्रफल आ गया है एक लाख अंठानवे हजार वर्ग मीटर। अब क्या करेंगे, आयत पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, यानी जो बड़ा वाला आयत है उसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। छोटा वाला आयत का क्षेत्रफल ज्ञात हो गया है, अब पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। तो लिखेंगे आयत पी क्यू आर एस की लंबाई, तो लंबाई को एल से लिखते हैं, तो आयत पी क्यू आर एस की लंबाई हो जाएगा 550 जोड़ 5 गुना 2 यानी 550 जोड़ 10, यानी 550 जोड़ 10 कितना हो जाएगा 560 मीटर। अब देखिए 10 कहाँ से आ गया, तो ए बी कितना है 550 मीटर है, ये तो दिया हुआ है, ए बी 550 मीटर है, और ये जो रास्ता है उसका चौड़ाई है 5 मीटर, तो इधर भी 5 मीटर और इधर भी 5 मीटर, तो 5 5 कितना हो गया 10, यानी 5 गुना 2 10 हो गया। तो 550 में अगर 10 जोड़ देंगे तो पी क्यू कितना हो जाएगा 560 मीटर।
देखिए पी क्यू हो जाएगा 560 मीटर, क्योंकि यहाँ तक 550 दिया हुआ है और रास्ते का चौड़ाई है 5 मीटर, तो 5 मीटर इधर जोड़ देंगे और 5 मीटर इधर वाला जोड़ देंगे, यानी 5 5 10 हो जाएगा। तो 550 में 10 जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा 560 मीटर। तो पी क्यू हो गया 560 मीटर। अब उसी तरह चौड़ाई में देखिए बी सी कितना है 360 मीटर है, तो 360 में 5 मीटर इधर से और 5 मीटर ये वाला दोनों, तो ये हो जाएगा 370 मीटर। 360 में 10 जोड़ देंगे क्योंकि रास्ता का चौड़ाई है 5 मीटर, तो 5 मीटर इधर भी हो गया, 5 मीटर इधर भी हो गया, तो 5 5 10 हो गया। तो 360 में अगर 10 जोड़ देंगे तो ये देखिए चौड़ाई कितना हो जाएगा 370 मीटर हो जाएगा इसका पी क्यू आर एस का। तो आयत पी क्यू आर एस की लंबाई हो गया 550 जोड़ 5 गुना 2 यानी 550 जोड़ 10 तो हो गया 560 मीटर। कॉमा देंगे और चौड़ाई, तो चौड़ाई को 20 से लिखते हैं, तो चौड़ाई बराबर लिखेंगे 360 जोड़ 5 गुना 2, इसमें भी उसी तरह करेंगे तो हो जाएगा 360 जोड़ 5 गुना 10 यानी 370 मीटर हो जाएगा, 370 मीटर। तो आयत पी क्यू आर एस का लंबाई हो गया 560 मीटर और चौड़ाई हो गया 370 मीटर। तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात कर लेते हैं। तो आयत का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है एल इंटू बी, यानी लंबाई गुना चौड़ाई। लंबाई कितना है 560 है, चौड़ाई है 370। लंबाई 560 है, चौड़ाई है 370, तो इसको गुना कर देंगे, तो इन दोनों को गुना करेंगे तो आ जाएगा दो लाख सात हजार दो सौ, यहाँ पे लिखेंगे वर्ग मीटर। तो देखिए आयत पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल आ गया दो लाख सात हजार दो सौ। तो बड़ा वाला आयत और छोटा वाला आयत दोनों का क्षेत्रफल हम ज्ञात कर लिए हैं। तो बड़ा वाला आयत का क्षेत्रफल से छोटा वाला आयत का क्षेत्रफल को घटा देंगे तो रास्ता का क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो हम लिखेंगे अतः रास्ता रास्ता का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा दो लाख सात हजार दो सौ वर्ग मीटर माइनस एक लाख अंठानवे हजार वर्ग मीटर। तो दो लाख सात हजार दो सौ वर्ग मीटर में से एक लाख अंठानवे हजार वर्ग मीटर को घटा देंगे तो आ जाएगा नौ हजार दो सौ वर्ग मीटर। तो रास्ता का क्षेत्रफल कितना आ गया, नौ हज़ार दो सौ वर्ग मीटर। यानी ये जो रास्ता है, देखिए जो पाँच मीटर चौड़ा जो रास्ता है मैदान के चारों तरफ, उसका क्षेत्रफल आ गया नौ हज़ार दो सौ वर्ग मीटर। ठीक है, तो इसमें इस रास्ता में क्या कह रहा है कि रास्ता को पूरी तरह से ढकने के लिए दो मीटर गुना दो मीटर माप की कितनी टाइल्सों की आवश्यकता होगी। तो देखिए अब हम लिखेंगे टाइल्स की संख्या अतः रास्ता को ढकने के लिए, रास्ता को ढकने के लिए टाइल्सों की संख्या, टाइल्स टाइल्स टाइल्सों की संख्या बराबर हो जाएगा। तो रास्ता को टाइल्स से ढकना है, ठीक है। तो देखिए रास्ता का क्षेत्रफल कितना आया है, नौ हज़ार दो सौ वर्ग मीटर आया है। इसको ढकना है टाइल्स से, तो टाइल्स का क्षेत्रफल, टाइल्स का लंबाई चौड़ाई कितना है, दो गुना दो है, ठीक है, लंबाई गुना चौड़ाई, यहाँ पे लिखेंगे वर्ग मीटर। तो देखिए नौ हज़ार दो सौ आया है रास्ता का क्षेत्रफल, और जो टाइल्स से ढकना है उसको, टाइल्स का लंबाई है दो मीटर, चौड़ाई है दो मीटर, तो लंबाई गुना चौड़ाई कर देंगे तो क्षेत्रफल निकल जाएगा, यानी दो गुना दो वर्ग मीटर हो जाएगा। तो नौ हज़ार दो सौ वर्ग मीटर को दो गुना दो वर्ग मीटर से भाग दे देंगे तो क्या निकल जाएगा, रास्ता को ढकने के लिए कितना टाइल्स लगेगा, क्योंकि टाइल्स का लंबाई चौड़ाई दिया हुआ है दो मीटर, दो मीटर गुना दो मीटर, यानी लंबाई है दो मीटर, चौड़ाई भी है दो मीटर, तो कितना आ गया, तो नौ हज़ार दो सौ बटा चार, नौ हज़ार दो सौ बटा चार आ गया, चार से कट जाएगा, चार दूना आठ, एक इधर गया तो बारह हो गया, चार तिया बारह, यानी आ गया दो हज़ार तीन सौ। तो टाइल्सों की संख्या कितना हो गया, तेईस सौ टाइल्स, यानी टाइल्स यहाँ पे लिख देंगे टाइल्स, तेईस सौ टाइल्स। कितना टाइल्स लगेगा? दो हज़ार तीन सौ टाइल्स लगेगा। ठीक है, तो टाइल्स निकल गया है। तो रास्ता का क्षेत्रफल को टाइल्स का क्षेत्रफल से भाग दे देंगे तो कितना टाइल्स लगेगा वो निकल जाएगा उस रास्ता को ढकने में, क्योंकि रास्ता का क्षेत्रफल हम निकाल चुके हैं नौ हज़ार दो सौ वर्ग मीटर और टाइल्स का क्षेत्रफल दिया हुआ है दो गुना दो, यानी लंबाई गुना चौड़ाई। तो अब कह रहा है कि पच्चीस सौ रुपया प्रति सौ टाइल्सों की दर से कुल टाइल्स का मूल्य भी ज्ञात करें, यानी सौ टाइल्स का मूल्य दिया हुआ है पच्चीस सौ रुपया। तो देखिए, तो लिखेंगे अतः अतः टाइल्सों टाइल्सों का कुल मूल्य कुल मूल्य बराबर हो जाएगा दो हज़ार तीन सौ बटा सौ गुना पच्चीस सौ। अब देखिए, सौ टाइल्स का मूल्य है पच्चीस सौ रुपया, सौ टाइल्स का मूल्य है पच्चीस सौ रुपया। तो यहाँ पे कितना टाइल्स आया है? तेईस सौ टाइल्स आया है। तो तेईस सौ को सौ से पहले भाग देंगे, उसके बाद पच्चीस सौ से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा? तो देखिए, दो शून्य से दो शून्य कट गया। अब तेईस सौ गुना पच्चीस करेंगे तो तेईस सौ गुना पच्चीस करेंगे तो आ जाएगा संतावन हजार पाँच सौ रुपया। ठीक है, तो सौ टाइल्स का दाम दिया हुआ है पच्चीस सौ रुपया। देखिए, पैकेट में आता है टाइल्स, तो एक पैकेट में सौ टाइल्स होता है, तो सौ टाइल्स का मूल्य है पच्चीस सौ रुपया, लेकिन हमको निकालना है तेईस सौ टाइल्स का मूल्य, तो तेईस सौ को पहले सौ से भाग दे देंगे। ठीक है, तो पता चल जाएगा कितना पैकेट होगा, यानी तेईस पैकेट हो जाएगा। तो एक पैकेट का दाम है पच्चीस सौ, तो तेईस पैकेट का तेईस गुना पच्चीस सौ हो जाएगा। ठीक है, देखिए तेईस सौ को अगर सौ से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा? तेईस आएगा। यानी तेईस सौ टाइल्स के लिए एक एक पैकेट में सौ टाइल्स होता है और एक पैकेट का दाम है पच्चीस सौ रुपया, लेकिन यहाँ पे तो तेईस सौ टाइल्स है, तो तेईस सौ को सौ से भाग देंगे, यानी तेईस पैकेट चाहिए और एक पैकेट का दाम है पच्चीस सौ रुपया, तो तो तेईस गुना पच्चीस सौ करेंगे तो कितना आ जाएगा? संतावन हज़ार पाँच सौ रुपया। इसीलिए सौ से भाग दिए थे क्योंकि सौ टाइल्स का मूल्य दिया हुआ है पच्चीस सौ, तो कुल टाइल्स को पहले सौ से भाग देंगे, उसके बाद पच्चीस सौ से गुना करेंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा।